तो टैक्स से जुड़े इस नए प्लाटफॉर्म की शुरुआत होने वाली है और विडियो कॉन्फिरंसिंग के जरिये इस वक्त प्रधामिती नरेंद्र मोदी इस प्लाटफॉर्म की शुरुआत करेंगे तस्मीरें आपके सामने हैं लोकारपन के लिए आयोजित है वित्त मंत्री निर्मला सीतार रमन वित्राजय मंत्री अनुराक थाकूर आयकर विभाक के धिकारी आर्तिक संगथन या पार संग चार्टेड अकाउंटेंट संगथन सब इस वीडियो कॉन्फिरंसिंग में शामिल हैं अजैसरी निर्म्नात्र रस्पे OUT हम डिए लिए बुन in the history of tax administration. The vision of the Prime Minister is to empower the taxpayers to provide a transparent system and to honour the honest taxpayer. To realise this vision, the CBDT, the Central Board for Direct Taxation, has given a framework and put in place a system in the form of this platform. A transparent, efficient and accountable tax administration is what this platform brings in. It uses technology, data analytics and also uses artificial intelligence. What does this mean to the taxpayer in the country? It eases compliance burden. It brings in fair, objective and a just system. There shall not be any physical interface between the department and the taxpayer. And to an extent, it shall bring in certainty of information. So tax-wibhagakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakak बढ़ा जाएगा अभी तक क्या कदम उठाए गए हैं और आगे क्या करने की योचना है इसमें जानकारी दी जाएगी तो ये वीडियो कॉंफरेंसिंग की शुरुआत हो गई है और जो हमारे इमांदार करदाता हैं उनको कैसे पूटसाहित किया जाए ये उसी दिशा में एक अदिकारी हैं, व्यापार संगठन है, चर्टि अकाउंटन संगठन है, वो सब इस कारिक्रशम में इस वक्त शामिल हैं modified और सारगा फोकस जो इमांदार करदाता हैं उनको प्रोच्छत करने पर है जो प्रत्यक्षकर कानून है उनके सरड़ी करन पर लगातार फोकस बना हुआ है और आएकर विभाग के काम में किस तरह से जो ट्रांस्पिरेंसी है, पारदर्शिता है, दक्षता है, उसको कैसे बढ़ाया जाए, उसी दिशा में आप कुछ महत्पून कदम और उठाये जाने हैं, तो तंत्र को कैसे बेहतर किया जाए और इमांदार करदाता को कैसे प्रोटसाहित किया जाए, उसी दिशा में इस कारेक्रम की शुरुआत की जा रही है, और अगर हम देखें, हमारे देश में जो इंक्रम ट्राक्स देने वालों की संख्या है, उसमें लगातार बढ़हुत्री देखी जा रही है, जहां 2014-15 में पांच करोड़ से जादा करदाता रहे, अब 2018-19 में वो बढ़कर आठ करोड से जादा हो चुके हैं, और इसी वज़ा से जो इमानदार करदाता हैं, उनको तोटसाहित करने की बात लगाता है, प्रधामन्ती नरेंद्र मोदी करते रहें, तो टैक्स चुकाने के जो तरीके हैं, उन्हें और सरल बना बनाय गया है, डिजिटल बनाने की तैयारी अभी की जा रही है, प्रत्यक्षकर में अभी तक जो सुधार हैं, उनका जिक्र इस वीडियो कानफरेंसिंग में किया जा रहा है, और साथी साथ और क्या सुधार किया जाएगा, और इसे कैसे पारदर्शी बनाय जाएगा, और बनाय जाने वालों की संख्या थी, वो देखिये, पांच करोड़ सतर लाग थी, और अब वो साल दर साल बढ़ती चरी गई, दो हजार 15-16 में ये 6 करोड़ 14 लाग हुई, दो हजार 16-17 में ये बढ़कर 6 करोड 92 लाग हुई, और 2017-18 में 7 करो 43 लाग, और 2018-19 में ये और भी बढ़ चुकी है, 8 करोड 46 लाग, तो पारदर्शी कराधान इमानदार का सम्मान, इसी मंच की शुरूआत ये की जा रही है, टेक्स सुधार के जरिये, ये आर्थिक करांती देखी जा रही है देश में, और इसी की शुरूआत की है प्रधानमंती नरेंद्र मोधी ने, प् और प्रत्यक्षकर में आगे और क्या सुधार किया जाएगा, इसको लेकर अब योजना बनाई जा रही है, और उसी की जानकारी जो है, वो इस वीडियो कॉण्फरेंसिंग के माध्यम से इमानदार करदाताओं को दी जाएगी. और इस प्लाटफॉर्म का जो नाम है, वो है Transparent Taxation, Honoring the Honest, यानि पारदर्शी कराधान, इमानदार का सम्मान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी लगातार ये बात कहते रहे हैं कि आप Income Tax अगर देते हैं, तो उससे जो देश का इंफ्रस्ट्रक्चर है, उसमें वो जो है पैसा लगाया जाता है, साती साथ गरीबों के लिए बहुत मददगार साबित होता है, उनके लिए कई आई जाती हैं, जिनसे देश का जो विकास है, वो संभव हो पाता है, और करदाताओं का जो सम्मान है, वो प्रधानमंत्री का विजन है, ये बात कहते हुए वितमंत्री निर्मिला सीता रमन, और टाक्स सुधारों के लिए आज का दिन एतिहासिक है तो इस मंच के शुरुआत हो गए है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, और ये ट्रांस्परिंट टाक्सेशन ओनुरिंग दो ओनेस्ट, ये इस मंच को नाम दिया गया है, क्योंकि जो इमानदार करदाता है, उनको प्रधसाहित करना ही इसका मकसद है, और ये देखिए, ये ये पूरी जानकारी जो है, इंकम टाक्स विभाग की ओर से दी जा रही है, और अपने मन की बात यहां पर प्रधानमंत्री मोदी की वित्मंत्री के जरी निकल करा रहे है, क्योंकि लगातार वो ये बात एहते हैं कि इंकम टाक्स जरूर दिया जाना चाहिए, देश के हर न सिला, आज एक नए पड़ाव पर पहुंचा है, ट्रांस्परंट टेक्सेशन, ओनरिंग दा ओनेस्ट, 21 सदी के टैक्स सिस्टिम की इस नई व्यवस्था का आज लोकारपन किया गया है, इस प्लेटफॉर्म में, फेस्लेस एसेस्मेंट, फेस्लेस अपील और टेक्स पेर्स चार्टर जैसे बड़े रिफॉर्म्स है, फेस्लेस एसेस्मेंट और टेक्स पेर्स चार्टर आज से ही लागू हो गये हैं, जबकि फेसलेस अपील की सुविधा 25 सितंबर यानी दिंद्याल उपाध्याईजी के जन्ब दिन से पूरे देश भर में नागरीकों के लिए उपलब्द हो जाएगी अब टैक्स सिस्टम भले ही फेसलेस हो रहा है लेकिन टैक्स पेयर को ये फैरनेस और फियरलेसनेस का विश्वाज देने वाला है ये सभी टैक्स पेयर्स को इस महत्वपूर्ण तोफे के लिए मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ और इंकम टैक्स विभाग के सभी अधिकारियों को हर छोटे-मोटे कर्मचारी को भी बहुत बहुत शुपकामनाई देता साथियों, बीते छे वर्ष में हमारा फोकस रहा है बैंकिंग दे अनबैंक, शिक्यरिंग दे अन्सिक्यार और फंडिंग दे अन्फंडेड आज एक तरह से एक नई यात्रा शुरू हो रही है honoring the honest, इमानदार का सम्मान, देश का इमानदार taxpayer राष्ट निर्माण में बहुत बड़ी भूमी का निभाता है जब देश के इमानदार taxpayer का जीवन आसान बनता है, वो आगे बढ़ता है, तो देश का भी विकास होता है, देश भी आगे बढ़ता है साथियों, आज से शुरू हो रही, नई व्यवस्ताएं, नई सुविधाएं, minimum government, maximum governance, इसके प्रती हमारी प्रतिवद्धता को और मजबूत करती है ये देश समाचियों के जीवन से सरकार को, सरकार के दखल को कम करने की दिशा में भी एक बड़ा कदब है साथियों, आज हर नियम कानुन को, हर policy को, process और power centric approach से बहार निकाल कर उसको people centric और public friendly बनाने पर बल दिया जा रहा है ये नए भारत के नए governance model का प्रयोग है और इसके सूखद परणाम भी देश को मिल रहे हैं आज हर किसी को ये एहसास हुआ है कि short cuts ठीक नहीं है और हमारी यहां तो railway station पर लिखा जाता है short cut will you cut you short गलत तोर तरीके अपनाना सही नहीं है वो दोर अब पीछे चला गया है अब देश में माहोल इस और आगे बढ़ रहा है कि कर्तव्य भाव को सर्वों पर ही रखते हुए सारे काम होने चाहिए सवाल ये है कि ये बढ़लाव आखिर कैसे आ रहा है क्या ये सिर्फ सक्ति से आया है क्या ये सिर्फ सजा देने से आया है जी नहीं बिलकुल नहीं इसके अगर मोटे मोटे तौर पर मैं कहूँ तो चार बड़े कारण है पहला पॉलिसी ड्रिवन गवननस जब पॉलिसी स्पस्ट होती है तो ग्रे एरियाज मिनिमम हो जाते हैं और इस कारण व्यापार में बिजनेस में और सरकार के और नेणव में भी डिस्क्रिशन की गुंजाईस कम हो जाती है दूसरा सामान्य जन की इमाददारी पर विश्वास तीसरा सरकारी सिस्टिम में हुमन इंटरफेस को सिमित करके टेकनोलोजी का बड़े स्तर पर उपलोग आज सरकारी खरीद हो सरकारी टेंडर हो या सरकारी सेवाओं की डिलिवरी सब जगह टैक इंटरफेस सर्विस दे रहे हैं और चौथा हमारी जो सरकारी मशिंद्री है जो बिरोकसी है उसमें एफिशन्सी इंटिग्रीटी और सेंसिटिविटी के गुणों को रिवर्ड किया जा रहा है पुरस्कृत किया जा रहा है साथियों एक दोर था जब हमारे हाँ रिफॉर्म की बहुत बाते होती थी कभी मजबूरी में कुछ फैसले दिये जाते थे कभी दबाव में कुछ फैसले हो जाते थे तो उन्हें रिफॉर्म कह दिया जाता था इस कारण इस्छित परणाम नहीं मिलते थे अब ये सोच और एप्रोच दोनों बदल गई है हमारे लिए रिफॉर्म का मतलब है रिफॉर्म नीती आधारित हो टुकडों में नहीं हो होलिस्टिक हो और एक रिफॉर्म दूसरे रिफॉर्म का आधार बने नए रिफॉर्म का मार्ग बनाए और ऐसा भी नहीं है कि एक बार रिफॉर्म करके रुख गए ये निरंतर सतच चलने वाली प्रक्रिया है बीते कुछ वर्षों में देश में डेड़ हजार से जादा कानूनों को समाप्त किया गया है इजब डूइंग बिजनेस की रैंक मिंग में भारत आज से कुछ साल पहले 134 वे नंबर पर था आज भारत की रैंकिंग 63 है रैंकिंग में इतने बड़े बड़लाव के पीछे अनेकों रिफोर्म्स है अनेकों नियमों कानूनों में बड़े परिवर्तन है रिफोर्म्स के पती भारत की इसी प्रतिवद्धता को देख कर विदेशी निवेशकों का विश्वाद भी भारत पर लगातार बढ़ रहा है कोरोना के इस संकट के समय भी भारत में रिकॉर्ड एफडियाई का आना इसी का उदान है साथियों भारत के टैक्स सिस्टिम में फंडामेंटल और स्ट्रक्च्रल रिफोर्म्स की जरुद्ध इसलिए थी क्योंकि हमारा आज का ये सिस्टिम गुलामी के कालखन में बना और फिर दीरे दीरे इवाल हुआ आजादी के बाद इसमें यहाँ वहाँ थोड़े बहुत परिवर्टर किये गए लेकिन लार्जली सिस्ट्रम का करेक्टर उसकी चांच चलन वही रहा परिणाम यह हुआ कि जो टैक्सपेयर राष्ट निर्मान का एक मजबुत पीलर है जो देश को गरीबी से बहार निकालने के लिए योगदान दे रहा है उसको कड़गरे में खड़ा किया जाने लगा इंकम टैक्स का नोटीस फर्मान की तरह बन गया देश के साथ चल करने वाले कुछ मुठी भर लोगों की पहचान के लिए बहुत से लोगों को अनावाशक परेसानी से गुजरना पड़ा कहां तो टैक्स देने वालों की संख्या में गर्व के साथ विस्तार होना चाहिए था और कहां गड़ जोड की साथ गांड की विवस्ता बन गई इस विसंगती के बीच ब्लैक और वाइट का उद्योग भी फलता फूलता गया इस विवस्ता ने इमानदारी से व्यापार कारोबार करने वालों को रोजगार देने वालों को और देश की युवार शक्ती की आकांग्षाओं को प्रोथसाहित करने के बजाए कुचलने का काम किया साथियों जहां कॉम्प्लेक्सिटी होती है वहां कम्प्लाइंस भी मुश्किल होता है कम से कम कानून हो जो कानून हो वो बहुत पस्ट हो तो टैक्स प्रेयर भी खुश रहता है और देश खुशाल होता है बीते कुछ समय से यही काम करने की दिशा में एक के बाद एक कदम उठाए जा रहे है अब जैसे दरजनों टैक्सिस की जगे जी एस्टी आ गया रीटर्ण से लेकर रीफन की ववस्ता को पूरी तरद से ऑनलाइन किया गया जो नया स्लैब सिस्टिम आया है उसमें बेवजय के कागजों और दस्तावेजों को जुटाने के मजबूरी से मुक्ति मिल गई है यही नहीं पहले दस लाख रुपिये से उपर के विवादों को लेकर सरकार हाई कोट और सुप्रिम कोट पहुंच जाती थी अब हाई कोट में एक करोड रुपिये तक के और सुप्रिम कोट में दो करोड रुपिये तक के केस की सिमात ताईगी गई है विवाद से विश्वाद जैसी योजना से कोशिच यह है कि ज़्यादा तर मामले कोट से बाहर ही सुलज जाए इसी का नतीज़ा है कि बहुत कम समय में ही करीब तीन लाख मामलों को सुल्जाया जा चुका है साथियों प्रक्रियों की जटिलताओं के साथ साथ देश में टैक्स भी कम किया गया है पांच लाख रुपिये की आयप और अब टैक्स जीरो है बाकी स्लेब में भी टैक्स कम हुआ है कॉर्पोरेट टैक्स के मामले में हम दुनिया में सबसे कम टैक्स लेने वाले देशों में से एक है साथियों कोशिश यह है कि हमारी टैक्स प्रनाली सीमलेस हो पेइनलेस हो फेसलेस हो सिमलेस यानि टैक्स एड्मिस्टेशन हर टैक्स प्रनाली से लेकर रूर्स तक सब कुछ सिंपल हो फेसलेस यानि टैक्स प्रनाली कौन है और टैक्स ओफिसर कौन है इससे मतलब ही नहीं होना चाहिए आज से लागू होने वाले ये रिफार्म्स इसी सोच को आगे बढ़ाने वाले हैं साथियों अभी तक तो होता यह है कि जिस सहर में हम रहते हैं उसी सहर का टैक्स डिपार्टमेंट हमारी टैक्स से जुड़ी सभी बातों को हैंडल करता है स्क्रूटिनी हो नौटीज हो सर्वे हो या फिर जबती हो इसमें उसी शहर के इंकम टैक्स डिपार्टमेंट की आयकर अधिकारी की मुख्य भूमी का रहती हैं अब यह भूमी का एक प्रकार से खत्म हो गई हैं अब इसको टैक्नलोजी की मदद से बदल दिया गया है अब स्क्रूटिनी के मामलों को देश के किसी भी खेत्रे में किसी भी अधिकारी के पास रेंडम तरीके से आवंटित किया जाएगा अब जैसे मुंबई के किसी टैक्स प्रेयर का रिटर्न से जुड़ा कोई मामला सामने आता है तब इसकी छानमीन का जिंबा मुंबई के अधिकारी के पास नहीं जाएगा बलकि संभव है कि वो चिन्ना ही चला जाए गोहर्टी चला जाए राइपूर चला जाए एमदावाय चला जाए वो फेस्टलेस टीम के पास जा सकता है और वहां से भी जो आदेश निकलेगा उसका रिव्यो किसी दूसरे शैक्स कहीं जाएपूर हो जाएगा बैंगलूर हो जाएगा चेन्नी हो जाएगा कोची हो जाएगा वहां की टीम करेगी अब फेस्टलेस टीम कौन सी होगी इसमें कौन होगा ये भी कॉम्प्यूटर रेंडमली तय करेगा और ये प्रक्रिया भी बार बार उसमें बढ़ला होता रहेगा साथियों इस सिस्टिम से करदाता और इंकम टैक दप्तर को जान पहचान बनाने का प्रभाव और दबाव का मोका अब जीरो हो गया सब अपने अपने दाइत्व के हिसाब से काम करेंगे डिपार्टमेंट को इस से लाब ये होगा कि अनावश्यक मुकदमे बाजी बचेंगे उससे दूसरा ट्रांसपर पोस्टिंग में लगने वाली गयर जरूरी उर्चायच से भी अब राहत मिलेगी इसी तरह टैक्स से जुड़े मामलों की जाँच के साथ साथ अपील भी अब फेस्ट्रेस होगी साथियों इस एक महत्वपुन डिफॉर्म के साथ साथ आज भारत एक बहुत महत्वपुन कदम उठा रहा है और वो है टैक्स पेयर चार्टर ये टैक्स पेयर चार्टर भी देश की विकाश यात्रा में बहुत बड़ा कदम है और टैक्स पेयर के लिए अधिकार और कर्तव्य दोनों को संतुलित करने का और सरकार की जिम्मेवारी पक्की करने का ये बहुत एहम कदम है टैक्स पेयर को इस तरका सम्मान और सुरक्षा देने वाले दुनिया में बहुत कम देश है गिने चुने देश है लेकिन अब भारत भी इस महत्वपूर्ण कदम की और अपने आपको ले जाकर के उसमें शामिल हो गया है अब टैक्स पेयर को उचीत विनम्र और तरका संगत वहवार का बरोसा दिया गया है यानि आएकर विभाग को अब टैक्स पेयर की डिगिनिटी का सम्वेदन सिल्ता के साथ ध्यान रखना होगा अब टैक्स पेयर की बात पर विश्वास करना होगा डिपार्टमेंट उसको बिना किसी आधार के ही शक्त की नजर से नहीं देख सकता अगर किसी प्रकार का संदे है भी तो टैक्स पेयर को अब अपील और समिक्षा का कभी अधिकार दिया गया है साथियों अधिकार हमेशा दाइत्वों के साथ आता है कर्तव्यों के साथ आते हैं इस चार्टर में भी टैक्स पेयर से कुछ अपेश्याय की गई है टैक्स पेयर के लिए टैक्स देना या सरकार के लिए टैक्स लेना ये कोई हक का अधिकार का विशे नहीं है बलकि ये दोनों का दाइत्व हैं, जिम्मेवारी हैं, कर्तव्य हैं, रिस्पॉन्सिमिलिटी है टैक्स पेर को टैक्स इसलिए देना है क्योंकि उसी से सिस्टम चलता है देश की एक बड़ी आबादी के प्रती देश अपना फर्ज निभा सकता है और उजवल भविश्की और कदम भी रख सकता है, इसी टैक्स से खुद टैक्स पेर को भी तरक्की के लिए प्रगति के लिए बहतर सुबिधाये और इंफास्ट्रक्चर मिल पाता है वहीं सरकार का ये दाइत्व है कि टैक्स पेर की पाई पाई का सदुप्योग करे ऐसे में आज जब करदाताओं को सुविधा और सुरक्षा ये दोनों मिल रही हैं तो देश भी हर टैक्स पेर से अपने दाइत्वों के प्रती जादा जागरुक रहने की अपिक्षा करता है साथियों देश वासियों पर भरोसा इस सोच का प्रभाव कैसे जमीनी पर नजर आता है ये समझना भी बहुत जरूरी है वर्ष 2012-13 में जितने टैक्स रिटर्न होते थे उसमें से 0.94 परसेंट की स्कुरूटरिनी होती थी वर्ष 2018-19 में ये आंकडा घटकर 0.26 परसेंट पर आगया है यानि केस की स्कुरूटरिनी करीब करीब एक चोथा ही हो गई है चार गुना कम हुई है स्कुरूटरिनी का चार गुना कम होना अपने आप में बता रहा है कि बदलाव कितना व्यापक है साथियों बीते छे वर्षों में भारत ने टैक्स एड्मिस्टेशन में गवर्नांस का एक नया मॉडेल विच्सित होते देखा है we have decreased complexity, decreased taxes, decreased litigation, increased transparency, increased tax compliance, increased trust on the taxpayer, शाथियों इन सारे प्रयासव के बीश बीते छे साथ साल में income tax return भरने वालों की संख्या में करीब डाइक करोड की वृद्धी हुई है ये वृद्धी तो बहुत बड़ी है लेकिन इस बात का हम इनकार नहीं कर सकते हैं कि इसके बावजुद भी 130 करोड के देश में ये बहुत कम है इतने बड़े देश में सिर्फ 130 करोड में से 1.5 करोड साती ही income tax जमा करते हैं एक सो तीस करोड में डेट करोड मैं आज देश हुआस्यों से भी आगरह करूंगा जो सक्षम है उनको भी आगरह करूंगा बिन्द बिन करके व्यपार उद्योग के संगठन चलाते हैं उनको भी आगरह करूंगा इस पर हम सब को चिंतन करने की जरूत हैं देश को आत्म चिंतन करना होगा और यह हमारा आत्म चिंतन ही आत्म निर्भर भारत के लिए आवशक है अनिवार्य है और यह जिम्मेदारी सिर्फ टैक्स डिपार्ण्बेंट की नहीं है यह जिम्मेवारी हर हिंदुस्तानी की हर हर भारतीय की है जो टैक्स देने में सक्षम है लेकिन अभी वो टैक्स नेट में नहीं है वो स्वाप ररणा से अपने आत्मा को पूछे आगे आएं और अभी दो दिन के बाद 15 अगस्त हैं आज हादी के लिए मर्न मिटने वालों को जरा याद कीजिए आपको लगेगा हाँ मुझे भी कुछ न कुछ देना चाहिए आएए विश्वास के अधिकारों के दाइत्वों के इस महत्वपुन भावना का सम्मान करते हुए इस प्लेटफॉर्म का सम्मान करते हुए नए भारत आत्मनिर भर भारत के संकल्प को सित्थ करें एक बार फिर देश के वरतमान और भावी इमानदार टैक्सपेयर को बहुत बहुत बढ़ाई देता हुँ शुपकामनाई देता हुँ और ये पहल ये बहुत बढ़ा फैसला दिया गया है इंकम ट्रेक्स के अधिकारियों को भी जितनी बढ़ाई दे उतनी कम है हर टैक्सपेयर ने इंकम ट्रेक्स अधिकारियों को भी बढ़ाई देनी चाहिए क्योंकि एक प्रकार से उन्होंने अपने आप पर मंधन डाले हैं अपने खुद की थाकत को अपने अपने अधिकारों को उन्होंने खुद ने काटा है अगर इंकम ट्रैक डिपार्डमेंट के अधिकारी इस प्रकार से आगे आते हैं तो किसको गर्व नहीं होगा हर देश्वा करो गर्व होना चाहिए अठ पहले की जमाने में साथ टैक्स के कारण कुछ समय से होगी लोगों ने टैक्स देने के राज़ते पर जाना पसंद नहीं किया होगा अब जो रास्ता बना है वो टैक्स देने की तरब जाने का आकरशक रास्ता बना है और इसलिए आईए भव्य भारत के निर्माण के लिए इस ववस्ता का लापी उठाएं और इस ववस्ता को जूड़ने के लिए आगे भी आए मैं फिर एक बार आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूँ अनेक-अनेक शुब कामनाई देता हूँ निर्माणाजी और उनकी पूरी टीम को भी मैं बहुत धन्यवाद करता हूँ कि एक के बाद एक देश के उजवल भविश के लिए लंबे अर्षे तक प्रभाव पैदे करने वाले अनेक सकानात्मक निरिणों का नेतृत्व करने हैं मैं फिर एक बार सबको बधाई देता हूं, सबका धन्यवाद करता हूं